नमस्कार, मैं शिवम, आप देख रहे हैं online news india. लखीमपुर खीरी मामले के मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा को जेल से निकालकर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। क्यों भर्ती कराया गया है? क्योंकि आशीष मिश्रा को डेंगू हो गया है, डायबिटीज की प्रॉब्लम है और कई सारी दिक्कतें आ रही हैं और इन वजहों से उन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया। जी हां, किसी बॉलीवुड मूवी की स्क्रिप्ट नहीं सुन रहे हैं आप, ये हकीकत हो रही है। चार किसानों को रौंद कर मार देने वाला आरोपी अब जेल के बजाय अस्पताल में है। वीडियो भी आया है, वो वीडियो आपको दिखाएंगे। और लखीमपुर खीरी का प्रशासन क्या कह रहा है, सीएमओ वहां के क्या बोल रहे हैं, वह भी आपको दिखाएंगे। लेकिन इन चीजों को जरा आप समझिए कि जैसे बॉलीवुड मूवी में जो विलन होता है सारे अपराध करके जेल में चला जाता है और जेल से ही पूरा अपना जो दादागिरी होता है उसे फैलाता है और जब मर्जी उसकी होती है तब वो जेल से एम्बुलेंस में बैठकर बाहर निकलता है और आराम से सैर करता है। वही पूरा सीन लखीमपुर खीरी में हो रहा है आशीष मिश्रा के साथ। कहने के लिए तो आशीष मिश्रा जेल में है, लेकिन अब उन्हें अस्पताल में भेज दिया गया और ये अस्पताल के जरिए पूरे शहर का भ्रमण करेंगे और पूछने वाला कोई नहीं होगा। सारे वो अपराध करेंगे, सारे वो सुविधाओं का लाभ उठाएंगे जो एक आम आदमी उठाता है, लेकिन पूछने वाला कोई नहीं होगा। क्यों नहीं पूछने वाला कोई होगा? क्योंकि जो उनके पिता हैं अजय मिश्रा, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं, जो पुलिस है उन्हीं के अंतर्गत आती है। इन चीजों को जरा आप समझिए कि कैसे क्लास डिवाइड कर दिया गया है हमारे देश के अंदर, कैसे जो लोग हैं वो अपराध कर रहे हैं और बेखौफ घूम रहे हैं क्योंकि वो रसूख वालों के बेटे हैं। ये सारी चीजें हो रही हैं। नवभारत टाइम्स की खबर देखिए, लखीमपुर हिंसा के खलनायक आशीष मिश्रा को डेंगू, हालत बिगड़ी तो जेल से अस्पताल शिफ्ट। यह खबर है नवभारत टाइम्स की। इसके साथ आपको वो वीडियो दिखाते हैं, बगल में वीडियो आप देख पा रहे होंगे कि कैसे पुलिस वाले पूरे प्रोटेक्शन के साथ, जी हां प्रोटेक्शन के साथ आशीष मिश्रा को अस्पताल में ले जा रहे हैं, जिला अस्पताल में। आशीष मिश्रा का हाथ कोई पुलिस वाला नहीं पकड़ रखा है। आशीष मिश्रा 302 का मुजरिम है, कोई छोटा मोटा अपराधी नहीं, 302 का मुजरिम है और चार किसानों को अपने गाड़ी से रौंद देने का आरोप है उसके ऊपर। कोई हथकड़ी भी नहीं लगी है, मास्क भी आशीष मिश्रा नहीं लगा रखा है और कंधे पे देखिए अंगोछा गमछा डाल के कंधे पे हो जा रहा है, मानिए कोई डॉन हो और पुलिस वाले उसकी प्रोटेक्शन कर रहे हो। इस तरह का चित्र बनाने की कोशिश की जा रही है। आपको तनिक भी लग रहा है इसकी बॉडी लैंग्वेज देख के कि आदमी बीमार होगा, ये आदमी बीमारी से ग्रस्त है और इसको इलाज की जरूरत है? तनिक भी आपको लग रहा है? ये सवाल पूछा जाना चाहिए। कई सारे लोगों ने प्रतिक्रिया भी दी है। लखीमपुर खीरी के सीएमओ क्या कह रहे हैं? वो बता रहे हैं कि आशीष मिश्रा को बुखार नहीं है, प्लेटलेट डाउन नहीं हुई है, लेकिन फिर भी एहतियातन उनको अस्पताल में भर्ती करा दिया गया। क्यों कराया गया भाई? आप बताइए, सवाल पूछा जाना चाहिए, क्यों भर्ती कराया गया अगर उनको कोई दिक्कत नहीं है? डेंगू होता है, ठीक भी हो जाता है, कई लोग को बुखार आता है, कई लोग को बुखार नहीं आता। अगर प्राथमिक उपचार से ही आशीष मिश्रा ठीक हो सकता था तो उन्हें अस्पताल में भर्ती कराने की जरूरत क्यों पड़ी, यह सवाल पूछा जाना चाहिए। आगे कुछ एक आपको खबर दिखाते हैं, इस खबर को आप समझिए, तब आप समझ पाएंगे कि यह सरकार जो है कितनी निर्दयी हो गई है। मुरादाबाद के अंदर बुखार के कारण सैकड़ों बच्चों की जान चली जाती है। सरकार क्या करती है? खामोश रहती है। उनको वो प्रारंभिक जो पूरी जांच होती है, उपचार होता है, वो दिलाने में सरकार नाकामयाब रही। लेकिन 302 के मुजरिम आशीष मिश्रा को यह सरकार ट्रीटमेंट दे रही है, फर्स्ट क्लास ट्रीटमेंट दे रही है अस्पताल के अंदर, जिला अस्पताल के अंदर। गरीब लोगों को एक बेड नहीं मिलेगा अस्पताल के अंदर और इनके लिए पूरा रूम बुक है। आप सोचिए, ये जो क्लासलेस गवर्नमेंट होने का दावा करती है उसकी पोल खुल रही है। आगे आपको दिखाते हैं, रणविजय सिंह हैं, ये ट्वीट करके लिखे हैं, लखीमपुर मामला, मोनू भैया का शुगर लेवल काफी बढ़ गया है, उन्हें जेल से जिला अस्पताल शिफ्ट किया जा रहा है। मोनू भैया के प्लेटलेट में कमी नहीं है, बुखार भी नहीं है, जिला अस्पताल के डॉक्टरों की टीम उनकी देखभाल में लगी है। पूरी टीम लगा दी गई है डॉक्टरों की मोनू भैया के लिए। ऐसा क्यों हो रहा है, इसको जरा आप समझिए। दीपक शर्मा हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो ट्वीट करके लिखे हैं, दिल्ली की यह ताजा तस्वीर गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टोनी की है। देश के सीनियर आईपीएस अफसर टेनी के पीछे कतार में बैठे हैं। तस्वीर आप देख पा रहे होंगे। टेनी के इस जबरदस्त रसूख के चलते अब पुलिस उन्हें लखीमपुर हत्याकांड में क्लीन चिट देने की तैयारी में है। किसी ने सच कहा है, जिसके साथ शाह उसे कानून की क्या परवाह। सही बात है, जिसके साथ शाह है उसे कानून की क्या ही परवाह होगी। और जो हमारे गृह मंत्री हैं वो कहाँ हैं? वो जम्मू कश्मीर में भाषणबाजी दे रहे हैं। चार किसानों को न्याय दिलाने की बात है, लेकिन ये सरकार लगातार उस पूरे मामले में मिट्टी डालने का काम कर रही है। किसानों को न्याय दिलाने की तो बात छोड़ दीजिए, कैसे जो मुजरिम है उसको प्रोटेक्शन दिया जा रहा है, फर्स्ट क्लास का ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, वो सारी चीजें हो रही हैं।
ये क्यों हो पा रही हैं, ये भी आप समझ पा रहे होंगे, क्योंकि उनका बाप केंद्रीय गृह राज्य मंत्री है और जब तक अजय मिश्रा अपने पद पर बरकरार रहेंगे, उनके बाप केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के पद पर बरकरार रहेंगे, तब तक न्यायिक जांच सही तरीके से हो ही नहीं सकती। ऐसा कोई उदाहरण अभी तक हमारे पास नहीं है जिसमें किसी शख्स का जो पिता हो वो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हो और उसके बेटे को सजा हो जाए। कोई भी उदाहरण हमारे पास अभी तक ऐसा नहीं है। आप जरा सोचिए कि एक जो सिपाही होता है उसका भतीजा कहीं अगर पुलिस वाले उसे पकड़ लें तो वो एक फोन करके अपने भतीजे को छुड़वा लेता है। तो आप कैसे कल्पना कर सकते हैं कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे को सजा हो जाएगी? अगर आप ये कल्पना कर रहे हैं तो आप बहुत बड़े छलावे में हैं। ठगा जा रहा है, लोगों को ठगा जा रहा है और योगी का प्रशासन जो है वो बखूबी ये सारी भूमिकाएं निभा रहा है। योगी आदित्यनाथ जो कहते हैं कि गुंडा मुक्त सरकार, वो गुंडों को कैसे ट्रीट कर रहे हैं, उनको फर्स्ट क्लास ट्रीटमेंट दे रहे हैं। पूरा बॉलीवुड का सीन चल रहा है। पहले जो विलन होता है लोगों को कुचल देता है, लोगों को मार देता है, फिर कई दिनों बाद पुलिस उनको अरेस्ट करती है, जेल के अंदर फर्स्ट क्लास ट्रीटमेंट दिया जाता है, सारे सुख सुविधाओं से उनको लैस कर दिया जाता है, टीवी से लेकर सोफा सारी व्यवस्थाएं होती हैं। और उसके बाद फिर क्या होता है, अस्पताल में कथित तौर पे उन्हें भर्ती कराया जाता है और अस्पताल में जाने के बहाने वो पूरे शहर में भ्रमण करते हैं, अपना आतंक फैलाते हैं। पूरा बॉलीवुड का सीन चल रहा है, कुछ भी आपको इसमें स्क्रिप्टेड नहीं लगेगा, सब कुछ बॉलीवुड जैसा ही चल रहा है। तो देखना यही होगा कि आखिर ये कब तक चलेगा और कब जाके इसका अंत होगा। क्या सरकारें ऐसे ही जो गुंडे हैं उनको प्रोटेक्ट करने का काम करती रहेंगी? ये सवाल पूछा जाना चाहिए। फिलहाल इस वीडियो को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह किसी और खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएँ।